Hello traders, Shubham this side and welcome to the new learning video So friends, अगर आप trading बहुत टाइम से कर रहे हो, तो आपको पता होगा कि trading में market depth का बहुत importance है And especially जब जब आप बड़े quantity से trade कर रहे हो Because जब आप बड़े quantity से trade कर रहे होते हो और अगर आप directly वो order place कर देते हो तो market depth में उतनी बड़ी quantity easily visible होती है And उस visibility की वज़े से हमें stocks में थोड़ी बहुत volatility देखने को मिल सकती है Stock prices उपर नीचे हो सकते हो और हमें stock थोड़ा सा महेंगा भी मिल सकता है And ये problem high liquidity वाले stocks में इतनी ज़्यादा नहीं होती But आप जब small cap stocks में या फिर low liquidity stocks में trade कर रहे हो With bigger quantity या फिर हम कह सकती कि जब आप options में trade कर रहे हो Especially जब आप out of the money options या फिर slightly out of the money options में भी अगर आप काम कर रहे हो तो market depth में दिखने वाली आपकी इतनी बड़ी quantity आपके trading में effect कर सकती है So इसी वज़े से धन ने एक बहुत ही अच्छा feature launch किया है जो लोग बड़े quantity में काम करते है या फिर low liquid options या फिर stocks में काम करते है उनके लिए उस feature का नाम है iceberg orders अब यह iceberg order किस तरीके से काम करता है मैं आपको बताता हूँ मान लिजे कि आपको एक बड़ी quantity के साथ में market में buying करनी है तो जब भी आप iceberg order लगाते हो तब आपकी वो बड़ी quantity small small parts में divide हो जाती है and then one by one वो market में execute होती है इसी वज़े से market depth में आपकी directly वो बड़ी quantity नहीं दिखेगी instead of that आपकी वो छोटी छोटी quantities one by one execute होगी और वही one by one quantities market depth में दिखेगी और इसी वज़े से वो volatility भी create नहीं हो जाएगी और अच्छे price में आपको stock भी मिल जाएगा now let's discuss कि हम धन app में किस तरीके से iceberg order place कर सकते है तो हमें अपने धन app में login कर लेना है और जैसी हम यहापर login कर लेंगे कुछ इस तरीके का interface आपको दिखेगा अगर आपका धन में trading या फिर demat account नहीं है तो आप easily open कर सकते हो free account opening link आपको description में मिल जाएगी तो जैसी हम यहापर login कर लेंगे कुछ इस तरीके का interface हमें दिखेगा तो हमें watch list में जाना है और फिर जो भी stock या फिर future या फिर option strike price में आपको buying करने है वो strike price या फिर stock यहाँ पर watch list में add करके रखना है जैसे आप यहाँ पर देख सकते हो कि Vodafone idea का हम example ले लेते तो मैं Vodafone idea पर जाएँगा और यहाँ पर buy button पर click कर दूँगा ठीके तो आप यहाँ पर देख सकते हो कि जैसी है यहाँ पर हमारी buying panel open हो जाएगा minimum आपको 100 quantity purchase करनी होगी तभी आप इस feature का use कर सकते हो तो आप यहाँ पर देख सकते कि जैसी मैंने यहाँ पर 100 quantity place की यहाँ पर नीचे slice as a iceberg का option आ जाएगा अगर मैं options की बात करूँ तो आपको कम से कम 5 lots या फिर 5 lots से जब आप ज़्यादा trade कर रहे हो तभी options मिलेगा या फिर minimum आपके trade value 25,000 होनी चाहिए तभी ही आप iceberg order use कर सकते हो आप देख सकते कि Vodafone Idea के share में यहाँ पर मैंने 100 quantity place कर दिये तो नीचे order details में आपको market या फिर limit select करना है जो भी जिस तरीके कि आपकी strategy होगी उसके अनिसार यहाँ पर आप market या फिर limit order चूज कर सकते हो और नीचे जाकर number of legs पूट करने होते हैं तो यहाँ पर मैं tick कर दूँगा इसे on कर दूँगा और यहाँ पर मैं number of legs डालूँगा अभी number of legs क्या होता है कि जितनी भी quantity हमने यहाँ पर place किये जितने भी number of legs आप डालोगे तो यह सारी quantity यह number of legs में divide हो जाएगी इसका मतलब अगर मैं आपको बताना चाहूँ तो अगर मैं यहाँ पर 5 legs डालता हूँ अगर यहाँ पर 5 legs पूट करता हूँ तो यह जो 100 quantity है यह one go में नहीं जाएगी यह five orders में execute होगी one by one और market depth में भी directly 100 quantity नहीं दिखाएगा in this case लगबग 20-20 quantity के मेरे five orders लगेंगे और वो five orders one by one execute होगे and market depth में भी 20 quantities ही दिखाएगा अभी के लिए maximum number of legs आप यहाँ पर 10 पूट कर सकते हो जैसे आप यहाँ पर number of legs पूट कर दोगे तो simple आपको यहाँ पर instant buy button पे click कर देना है और आपके order यहाँ पर लग जाएगी इतना simple process है so I hope कि आपको इस वीडियो से कुछ नया सीखने को मिला होगा और iceberg order भी आप अपने trading में use करोगे and अगर आपको यह feature पसंद आया है तो मुझे comment session में जरूर बताना आपको उनके लीडियो से करोगो तो च जहें कर्ना जापको से कूँनों कन दो हो आपकोromagnetic भीडियो करो यह बताना झाल झाल